Good evening to all students, welcome to wifistudy channel. आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल पर। और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी यहाँ पर अच्छे होंगे। और यहाँ पर हम बात करेंगे NCERT based questions के बारे में। That is the last week of that, यानी कि ये जो वीक है ये आपका लास्ट है यहाँ पर। इसके बाद में आप लोगों को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स जो होते हैं अलग अलग, मैं आप लोगों को चैप्टर वाइज क्वेश्चन पेपर्स भी आप लोगों को यहाँ पर कराऊंगी, तो आप लोग बिल्कुल मेरे साथ यहाँ पर बने रहिए। अगर आप लोगों को मेरी क्लास अच्छी लगती है तो आप सभी मुझे अनअकैडमी एप्लीकेशन में भी फॉलो कर सकते हैं। और इसके लिए आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को करना है यहाँ पर कि गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से आप लोगों को अनअकैडमी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद इस टाइम पर जो मेरी क्लास है वह railway कैटेगरी में यहाँ पर चल रही है, ठीक है। और साथ में आपको यह भी ध्यान रखना है कि आप लोग इसके लिए मेरा कोड यहाँ पर यूज कर सकते हैं जो कि है अमृता एस। नमस्ते जयप्रकाश, नमस्ते सिंगिंग स्टार, नमस्ते और शिवेंदु, पिंकू एस, मनीष यादव, नमस्ते सभी को नमस्ते। तो इसके लिए आप यहाँ पर अमृता एस कोड का यूज करेंगे जिससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। चाहे आप ssc की तैयारी कर रहे हो, बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो, railway की तैयारी कर रहे हो, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की अगर आप यहाँ पर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। साथ में मैं आपको बता दूं कि हमारा अनअकैडमी का एक दूसरा चैनल भी है जिसका नाम है science हेवन चैनल, उसको भी आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ में अनअकैडमी में केमिस्ट्री के लिए एक शानदार थ्योरी कंप्लीट कोर्स आज से ही लॉन्च हुआ है, तो उसको भी आप उसका भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और साथ में दिन में बारह बजे, है ना, दिन में बारह बजे आप लोगों के लिए फ्री लाइव सेशन में लेकर के आती हूँ, उसको भी ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। चलिए तो जल्दी से यहाँ पे आंसर करेंगे और जो आप लोग का पहला क्वेश्चन है उसको यहाँ पे फटाफट से नोट आपको यहाँ पर करना है। वेरी गुड इवनिंग सभी को नमस्ते। चलिए कुछ बच्चे यहाँ पे कह रहे हैं कि मैम लिपस्टिक लगा के क्यों नहीं आई है। बेटा इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि लिपस्टिक लगी है या नहीं लगी है, लिपस्टिक मेरी पहचान नहीं है, है ना। नमस्ते सभी को, नमस्ते सभी को प्रणाम। Very good evening, very good evening. और क्लास को हम यहाँ पर जल्दी से स्टार्ट करेंगे और सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर आंसर करना है फर्स्ट क्वेश्चन का। लिखा हुआ है यहाँ पर, नमस्ते अनवर, जितेंद्र नमस्ते। लिखा है what is the transplantation of graft between genetically identical individual, यानी कि अनुवांशिकी रूप से समान व्यक्ति के बीच ग्राफ्ट का प्रत्यारोपण यहाँ पर क्या कहलाता है, क्या कहलाता है। बिल्कुल ठीक है, सभी बच्चे यहाँ पर आ चुके हैं, सभी को नमस्ते, सभी को प्रणाम। और जल्दी से इसका आंसर करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा।
ठीक है, वेरी गुड इवनिंग, आ जाइए फटाफट से। चलिए ठीक है, एक बच्चे ने यहाँ पर जीनोग्राफ का आंसर दिया है, ठीक है, बाकी बच्चों का भी आंसर देख लेते हैं थोड़ा सा। बहुत बढ़िया आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो जो आपका आंसर यहाँ पर होगा वो क्या हो जाएगा आपको बताना है। आइसोग्राफ आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो फटाफट से यहाँ पर नोट कर लेंगे, आंसर जो होगा वह बी आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। नमस्ते अर्पित, नमस्ते सभी को। अब देखिए यह कैसे, तो जहां पर भी यह कह रहा है genetically identical, genetically identical, identical मतलब जो जेनेटिकली एक समान है, बिल्कुल एक जैसे हैं। और अगर हम यहाँ पर आइसो के बारे में बात करते हैं तो आइसो मतलब भी तो क्या होता है, सेम ही होता है, समान ही यहाँ पर होता है। तो इसीलिए यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वह क्या होगा आपको बताना है कि बी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो फटाफट से यहाँ पर नोट कर लीजिए। मैम आज बहुत ज्यादा खुश लग रही हैं। बेटा मैं वैसे भी बहुत खुश ही रहती हूँ, ठीक है, खुश ही रहती हूँ मैं वैसे भी। चलिए अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। चलिए चलिए आंसर करेंगे। यहाँ पर लिख रहा है कि the xylem in plants are responsible for, यानी कि जो पौधों में जाइलम होता है वह किसके लिए यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल है, वह किसके लिए यहाँ पर जिम्मेदार होता है। नमस्ते कुलदीप, नमस्ते बच्चा, ठीक है, Haroon Rashid very good evening, ठीक है, दामोदर सोनकर नमस्ते नमस्ते। चलो चलिए सब आ जाओ फटाफट से, सारे बच्चे आ जाओ। बहुत अच्छा। आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर जो सेकंड का होगा वह क्या होगा यहाँ पर, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ वाटर। तो फटाफट से नोट करेंगे कि आंसर क्या हो जाएगा, ए आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, पानी का परिवहन यह यहाँ पर करता है। अब देखिए जितने भी यहाँ पर कंबेनियम प्लांट्स होते हैं, जितने भी यहाँ पर आप देखेंगे कि जिनके अंदर जाइलम और फ्लोएम होता है, जिसको आप यहाँ पर कैम्बियम टिश्यूज कहते हैं, संवहनी ऊतक कहते हैं। तो अगर आप बात कर रहे हो कि ट्रांसपोर्ट ऑफ द वाटर यानी कि जल का परिवहन, तो वह कौन कर रहा है यहाँ पर, जाइलम कर रहा है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि फूड यानी कि भोजन का परिवहन कौन करता है, तो उस टाइम पे आपका जो आंसर आ जाता है वो क्या आ जाता है, फ्लोएम यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। ठीक है, तो इसको नोट कर लीजिए। ठीक है, ठीक है श्रवण नमस्ते, नमस्ते सभी को नमस्ते, काथी वेलम नमस्ते, आदित्य नमस्ते। चलो क्लास को स्टार्ट करेंगे। अब आगे पूछ रहा है कि which liquid is connected contained inside the nucleus of the cell. हमारे पास कोई भी एक कोशिका है, कोशिका के अंदर एक नाभिक, नाभिक की जगह अगर आप केंद्रक शब्द यूज करो तो ज्यादा अच्छा होगा।
कि केंद्रक के अंदर जो द्रव्य पाया जाता है, जो तरल पदार्थ पाया जाता है, उसको क्या कहा जाता है? चलिए, हाँ बहुत बढ़िया अमर, बहुत बढ़िया, ठीक है रोहित, राजीव, वेरी गुड। चलिए चलिए आंसर करेंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर सही होगा? तो डियर स्टूडेंट्स, मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि जब भी हम बायोलॉजी के बारे में बात करते हैं तो जहां पर भी प्लाज्म या प्लाज्मा वर्ड आता है, इसका मतलब होता है यहाँ पर तरल पदार्थ, ठीक है। अब यहाँ पर तीन जगह लिखा हुआ है, नेक्स्ट कह रहा है न्यूक्लियस के अंदर, तो न्यूक्लियोप्लाज्म, तो इसीलिए जो आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, सी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। तो न्यूक्लियस के अंदर जो कुछ भी तरल पदार्थ यहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। कालिम खान नमस्ते, रेशु नमस्ते, जय हिंद, जय हिंद सभी को जय हिंद। चलिए तो फटाफट से यहाँ पर लिखेंगे आंसर क्या हो जाएगा, आपको बताना है न्यूक्लियोप्लाज्म। अब कुछ बच्चे यहाँ पर आंसर क्या कर रहे हैं, साइटोप्लाज्म, वो गड़बड़ कर रहे हैं। बेटा साइटोप्लाज्म की अगर आप बात करते हो तो साइटो मतलब सेल और प्लाज्म मतलब तरल पदार्थ। जब सेल के अंदर सभी तरह के जो तरल पदार्थ हैं उनको साइटोप्लाज्म कहा जाता है। बात समझ आ गई है? तो इसीलिए आंसर जो यहाँ पर होगा वो क्या होगा, सी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। मक्खन क्या है? अगर हम यहाँ पर बटर के बारे में बात कर रहे हैं तो बटर क्या है? पीडीएफ जो है इसकी, उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल को लिंक को डाउनलोड करना पड़ेगा या क्लिक करना पड़ेगा, ज्वाइन करना पड़ेगा, जो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पर दिया हुआ है। चलो चलिए आंसर करेंगे इसका बच्चा, कौन सा आंसर सही हो जाएगा? बटर क्या है? अगर आप यहाँ पर मक्खन के बारे में बात करते हैं तो मक्खन क्या है? चलिए चलिए बता दीजिए, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। अमर, राजेश, जल्दी से बताओ यहाँ पर। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो आंसर जो हो जाएगा वो क्या होगा, बटर क्या है? तो आपको यहाँ पर आंसर करना है फोर्थ का आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी आंसर, ठीक है। आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो फटाफट से आप यहाँ पर नोट कर लीजिए कि अगर आप देखें तो वाटर डिस्पर्स्ड इन फैट, यानी कि जब वसा में फैला हुआ जो पानी यहाँ पर होता है उसको क्या कहा जाता है, यहाँ पर बटर कहा जा रहा है, ठीक है। आगे अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। टीकाराम आगे देखते हैं, दूध में नहीं होगा, वसा में फैला हुआ पानी यहाँ पर होगा। आगे हम यहाँ पर देखेंगे the most productive ecosystem in the biosphere is. अगर हम अपने जीव मंडल के बारे में बात करते हैं तो सबसे अधिक उत्पादक जो पारिस्थितिकी तंत्र है वह कौन सा है, वह कौन सा है? चलिए जल्दी से बता दीजिए यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा। ऑल इन वन, यहाँ पर हम पहले पढ़ाई करेंगे, ठीक है। चलिए जल्दी से बता दीजिए यहाँ पर, जल्दी से बता दीजिए यहाँ पर कौन सा आंसर सही होगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स, जैसे ही आपका क्लास खत्म होगी उसके बाद आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लेना, वहां पर लिंक दिया हुआ है मोनू, परेशान मत हो। चलो जल्दी से बताएंगे फिफ्थ का कौन सा आंसर सही हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर क्या होगा यहाँ पर, सी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अगर हम यहाँ पर एस्चुरी के बारे में बात करते हैं, अगर हम यहाँ पर मुहाने के बारे में बात करते हैं, क्या होती है एस्चुरीज? तो प्यारे बच्चों एस्चुरीज मतलब होता है कि जहां पर मीठा पानी और खारा पानी मिल रहा होता है, यानी कि जहां पर नदियां सागर से यानी ओशन से मिल रही होती हैं, उस एरिया को यहाँ पर क्या कहा जाता है, एस्चुरीज कहा जाता है। और यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पे जो बायोडायवर्सिटी होती है, जो जैव विविधता होती है, वो बहुत ही ज्यादा यहाँ पर पाई जाती है, ठीक है। और जब जैव विविधता बहुत ज्यादा पाई जा रही है, इसका मतलब कि यह कैसा है, बहुत ही प्रोडक्टिव इकोसिस्टम है, बहुत ही ज्यादा यहाँ पर यह उत्पादित पारिस्थितिकी तंत्र यह यहाँ पर है। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। तो फटाफट से इसको नोट कर लीजिए जिन बच्चों को नहीं पता था, है ना। आगे बढ़ते हैं। Which of the following pair is incorrect? इनमें से कौन सा जोड़ा बिल्कुल गलत है? इनमें से कौन सा जोड़ा यहाँ पर बिल्कुल गलत है? चलो कोई बात नहीं अर्पित, अगर गलत हो जाता है तो निराश नहीं होते हैं, ठीक है, हिम्मत के साथ खड़े होते हैं और फिर से हम अपने जो कमजोरियां हैं उनसे उनसे लड़ते हैं। इस दुनिया में कोई भी हमें नहीं हरा सकता, केवल हमारी कमजोरियां ही हमें हराती हैं और दूसरों से पछाड़ देती हैं। तो इसलिए हमें दूसरों को नहीं, अपने आप को ठीक करना है सबसे पहले, है ना, और हिम्मत नहीं हारना है। चलिए जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा सिक्स्थ का। वेरी गुड। आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करें तो आंसर जो होगा वह सी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो फटाफट से नोट करेंगे, सी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही है। कैसे सही है? क्रोकोडाइल जो होता है वह रेप्टाइल है, मगरमच्छ एक तरह का सरीसृप है। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग पॉइंट यह है कि जो भी हमारा सरीसृप होता है, जो भी हमारा यहाँ पर रेप्टाइल होता है, उसके अंदर कितना चैम्बर्ड पाया जाता है हार्ट? बताओ बेटा। बिल्कुल सही बात है, थ्री चैम्बर्ड हार्ट यहाँ पर पाया जाता है, तीन कक्षीय हृदय यहाँ पर पाया जाता है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ मगरमच्छ ही ऐसा होता है जो एक ऐसा सरीसृप है, एक इस तरह का रेप्टाइल है जिसके अंदर आप देखेंगे कि फोर चैम्बर हार्ट पाया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने अलग से बता दिया है, ठीक है आकाश। आगे अगर आप फ्रॉग के बारे में बात करते हैं तो फ्रॉग क्या है, एक तरह का एम्फीबियन है, यानी कि जो भी आपका मेढक है वो क्या है, एक उभयचर है। और आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है what is the meaning of amphibia, एम्फीबिया या एम्फीबिया, ठीक है, तो उभयचर का क्या मतलब होता है? तो आंसर आपको क्या करना है, two lives, two lives. Option में क्या दिया हुआ था? दो जीवन, दोहरा जीवन, two life, three life, four life. तो आंसर आपको क्या करना है यहाँ पर, टू लाइफ, यानी कि जो जल और थल, टेरेस्ट्रियल रीजन और एक्वेटिक सिस्टम दोनों में रह सकता है, तो वो हो गया आपका उभयचर, एम्फीबियंस। अब हम यहाँ पर बात करेंगे किसके बारे में, टाइगर के बारे में। तो जो टाइगर है क्या वो रेप्टाइल है? बिल्कुल भी नहीं। टाइगर जो होता है वो क्या होता है, यहाँ पर आपको बताना है कि मैमल होता है, स्तनधारी होता है। क्या होता है? स्तनधारी होता है। ठीक है चितरंजन नमस्ते, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो इसीलिए अगर हम यहाँ पर बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा कि ये जो ऑप्शन है थर्ड वाला जो स्टेटमेंट है यह बिल्कुल यहाँ पर गलत दिया हुआ है। ठीक है, चलिए अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Which of the following statement is true? इनमें से कौन सा जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पर बिल्कुल सही है। चलिए चलिए से बता दीजिए यहाँ पर कौन सा आंसर। नमस्ते बेटा सभी को, नमस्ते नमस्ते सभी को। जल्दी बताइए कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सेवंथ का बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं। एम्फीबियंस में कितने चैम्बर हार्ट होते हैं? अच्छा ठीक है, मैं बता देती हूँ। ओके चलो यहीं पर ही बता देती हूँ। ठीक है, देखिए अगर आप यहाँ पर फिशेस के बारे में बात करते हैं, यानी कि जो मछलियां होती हैं उनके बारे में बात करते हैं, तो इनके अंदर आप देखेंगे टू चैम्बर हार्ट पाया जाता है। ठीक है, क्लियर। इसके बाद हम अगर बात करते हैं एम्फीबियंस के बारे में, यानी एम्फीबिया के बारे में, एम्फीबिया के बारे में, तो जो एम्फीबिया होते हैं, जो उभयचर होते हैं, उनके अंदर कितने कक्षीय हृदय पाया जाता है? थ्री चैम्बर पाया जाता है। ठीक है, इसके बाद हम यहाँ पर बात करेंगे कि अगर आपसे पूछना है कि जो रेप्टाइल्स होते हैं, यानी कि जो यहाँ पर सरीसृप होते हैं, उनमें कितना पाया जाता है, तो आंसर आपको करना है थ्री चैम्बर्ड पाया जाता है। लेकिन यहाँ पर एक अपवाद है, एक अपवाद है, और अपवाद के साथ साथ एक यहाँ पर किसको कहेंगे कि भाई नहीं कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पर, है ना, दया कुछ तो गड़बड़ है, ऐसे वाला। तो अगर आप यहाँ पर देखते हो कि क्रोकोडाइल फैमिली होती है, क्रोकोडाइल फैमिली मतलब जो मगरमच्छ का जो परिवार होता है उसमें कितना चैम्बर्ड हार्ट पाया जाता है। यहाँ से अलग क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आंसर करना है फोर चैम्बर्ड। तो अगर आपसे पूछ रहा है कि रेप्टाइल्स में कितना पाया जाएगा, सरीसृप में कितना पाया जाएगा, तो बच्चों तीन ही पाया जाएगा।
इसके अंदर आप कछुए को देख लेंगे, टर्टाइल, टॉर्टोइज, जो भी आप देखना चाहते हैं, छिपकली को आप यहाँ पर देख लोगे, है ना, और सांप को यहाँ पर देख लोगे, नाग नागिन, कोबरा, सब कुछ, अजगर, सब कुछ इसके अंदर आ जाएगा। इसके अलावा जितने कुछ भी रेप्टाइल्स है उसमें थ्री चैम्बर्ड होगा। लेकिन जहां पर क्रोकोडाइल फैमिली के बारे में बात होती है, मगरमच्छ परिवार के बारे में बात होती है, तो वहां पर आप देखेंगे कि फोर चैम्बर्ड हार्ट ही वहां पर पाया जाएगा। अब मगरमच्छ परिवार में कौन-कौन होंगे? तो पहला तो आपका होगा क्रोकोडाइल, मगरमच्छ। दूसरा आपका हो जाता है क्या, एलिगेटर यानी कि मगर, और फिर आपका आ जाता है लास्ट में आ, जो आपका घड़ियाल है, गैवियलिस जिसको कहा जाता है। कोई बात नहीं मोहित, कोई फर्क नहीं पड़ता डिसलाइक करने से, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको छोड़ दीजिए। तो अगर हम यहाँ पर बात करें कि जो भी क्रोकोडाइल है, जो भी मगरमच्छ है, उसकी अगर आप बात करें तो उसमें फोर चैम्बर्ड हार्ट यहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। आगे हम यहाँ पर बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट है वो आपका आएगा अब बर्ड्स के बारे में। बर्ड्स जिनको पक्षी कहा जा रहा है हिंदी में, पक्षी की अगर हम बात करते हैं तो पक्षी में फोर चैम्बर्ड पाया जाएगा। और इसके बाद फिर आपके आ जाते हैं यहाँ पर मैमल्स। मैमल्स यानी कि आपके जो स्तनधारी प्राणी होते हैं, और इनमें भी कितना पाया जाएगा, फोर चैम्बर्ड यहाँ पर पाया जाएगा। चाहे कुत्ता हो, चाहे बिल्ली हो, चाहे हम हो, चाहे शेर हो, चाहे ऊंट हो, सभी के अंदर आप यहाँ पर देखेंगे कि फोर चैम्बर्ड हार्ट पाया जाता है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ आ गई है। श्याम जी पूछ रहे हैं कि शादी हो गई है क्या मैम? नहीं हुई है, क्या करें अब बेटा? एग्जाम में नहीं आएगा कि Amrita Ma'am की शादी हुई है या नहीं हुई है, ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, है ना। क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ, तो पढ़ाई पे ध्यान दो, ठीक है। चलिए ओके, मगरमच्छ के जो पापा है डायनासोर, छिपकली के पापा है डायनासोर, तो डायनासोर्स में भी थ्री चैम्बर्ड हार्ट ही पाया जाता था, ठीक है बच्चा। चलो अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। चलिए अब जल्दी से आप लोग को आंसर करना है, यहाँ पर कौन सा आंसर सही होगा। यहाँ पर हम बात करें, आंसर होगा यहाँ पर क्या आंसर हो जाएगा, यहाँ पे आपका आंसर होगा बी आंसर। तो फटाफट से इसको यहाँ पर नोट कर लीजिए, ठीक है। क्या पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा कथन सही है। तो अगर आप यहाँ पर होल ग्रेन सीरियल्स के बारे में बात करते हैं, ये सास बहू वाला सीरियल नहीं है, ये कौन सा सीरियल है, अनाज वाला सीरियल है, ठीक है, अनाज वाला सीरियल है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर देखो कि साबुत अनाज और जो दालें होती हैं वो काफी ज्यादा पौष्टिक यहाँ पर होती हैं, ठीक है। ठीक है दानिश, कोई बात नहीं, ठीक है शशि, नमस्ते बेटा। ओके, अब कॉमर्स की क्लास, बेटा कॉमर्स की जो क्लास है वो अनअकैडमी एप्लीकेशन में चलती है। अभी यहाँ का तो मुझे नहीं पता, इसके लिए आपको टाइम टेबल यहाँ पर देखना होगा, ठीक है।
अब हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट जो आपका यहाँ पर है वो है आपका फिकस, ठीक है। अगर आप यहाँ पर बात करते हैं Ficus benghalensis is the scientific name of, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और हर एग्जाम में यह आया हुआ है। <laughs> राजीव उसको रहने दो, बता दो। अच्छा, एक बच्चे ने पूछा है कि डिहेस्ट मतलब क्या होता है? डिहेस्ट सीरियल्स मतलब जो बीच में से टूटा हुआ दाना होता है बेटा, उसको कहते हैं। हाँ, group d वाले भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए चलिए आंसर करेंगे यहाँ पर। तो प्यारे बच्चों, अगर आप एच का आंसर देखें यहाँ पर, ठीक है वीरेंद्र, बहुत नमस्ते बेटा, नमस्ते, आंसर करो इसका। <laughs> आंसर क्या होगा यहाँ पर? बरगद यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, एच का ए आंसर होगा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है गोलू, ओके। नहीं नहीं बनाना नहीं होगा दीनू, आंसर जो होगा वह क्या होगा यहाँ पर आप बनाएंगे कि बरगद यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। क्लियर है? चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Which of the following has the largest value of specific heat? बहुत ही हलवा क्वेश्चन है, जैसा कि मैं हमेशा आप लोगों को यहाँ पर बताती हूँ, ठीक है नकुल, बताओ बेटा क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पर कि अगर हम बात करते हैं कि इनमें से किसमें विशिष्ट ऊर्जा का मान सबसे अधिक होता है, विशिष्ट ऊर्जा का मान यहाँ पर सबसे अधिक होता है। रणवीर जल्दी से बताइए, ठीक है पल्लवी नमस्ते बेटा, जल्दी से बताइए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है कोई बात नहीं दीनू, चलो जल्दी से बताओ बच्चा आंसर क्या हो जाएगा। Very good very good, answer जो हो जाएगा वो आप यहाँ पर देखेंगे कि डी आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना। तो अगर हम यहाँ पर वाटर के बारे में बात करते हैं, यानी जल के बारे में बात करते हैं, तो जल का जो विशिष्ट उष्मा होता है वह सबसे ज्यादा यहाँ पर होता है। ठीक है वैशाली, बहुत बढ़िया, ठीक है कृष्णा, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि when hot water is sprinkled on a hotter glass tumbler it breaks because। गरम गरम ग्लास है, ठीक है, और उस गरम गरम ग्लास में हमने पानी का छिड़काव कर दिया, और कैसा पानी, गरम गरम पानी का छिड़काव कर दिया, तो वहां पर आप क्या देखेंगे, जो कांच है, जो ग्लास है, उसमें क्या हो जाएगा। वेरी गुड मुकेश, ठीक है राजेंद्र, जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा। Thank you so much Rajshekhar, thank you. चलिए जल्दी से बता दीजिए यहाँ पर राहुल, बायो अगर आपको स्टार्टिंग से पढ़नी है बच्चा तो मैं आपको बता देती हूँ कि इसके लिए आप science हेवन चैनल को फॉलो कर लीजिए, जिसमें मैं आपको रोज शाम को सात बजे, सेवन पी एम है ना, सात बजे थ्योरी पढ़ा रही हूँ, बिल्कुल इनिशियली ही पढ़ा रही हूँ, है ना, तो वो आप करेंगे तो बहुत बढ़िया हो जाएगा। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे, टेंथ का ए आंसर होगा मैम, बहुत बढ़िया। तो आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर जो हो जाएगा वह ए आंसर यहाँ पर होगा।
तो जब गरम गरम ग्लास के ऊपर गरम गरम पानी छिड़का जाता है तो उस टाइम पे जो ग्लास होते हैं उनमें क्रैक आ जाता है, क्रैक आ जाता है। क्रैक क्यों आ जाता है? क्योंकि जो ग्लास होता है वो अचानक से ही एक्सपेंड कर जाता है, अचानक से ही उसमें फैलाव देखा जाता है, और इसीलिए जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ए आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। ठीक है सुदामा, नमस्ते, जय हिंद, जय हिंद साथियों। आगे देखते हैं, relative humidity is expressed in terms of. अगर हम यहाँ पर बात करें किसके बारे में, सापेक्ष आर्द्रता के बारे में, तो सापेक्ष आर्द्रता को किस टर्म में यहाँ पर नापा जाएगा या देखा जाएगा, उसका मापन किसमें किया जाता है, ग्राम में किया जाता है, किलोग्राम में किया जाता है, परसेंटेज में किया जाता है, या फिर रेशो में किया जाता है। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर पूजा यहीं पर ही लग जाएगा और आप कंटिन्यू करिए, बायो फिजिक्स केमिस्ट्री सब कुछ पढ़ाया जाएगा, परेशान मत हो। और टेंथ का आंसर करेंगे जल्दी से, कौन सा आंसर होगा? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आंसर की अगर आप बात कर रहे हैं तो आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए, ग्राम्स यहाँ पे आंसर होगा, रेशो यहाँ पर आंसर होगा, क्या होगा, न्यूमेरिकल भी करवाइए। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल न्यूमेरिकल भी मैं आप लोगों का यहाँ पर करवा दूंगी, परेशान होने की जरूरत नहीं है। ठीक है, चलो जल्दी से आंसर करो इसका यहाँ पर। Relative humidity is expressed in terms of, काफी जो बच्चे हैं ग्राम में होगा, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ग्राम बिल्कुल सही आंसर होगा। वेरी गुड। तो आंसर की अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हो तो ग्राम यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। काफी बच्चे यहाँ पे अनुपात बता रहे हैं, नहीं वो बिल्कुल यहाँ पर गलत है। रोहित बिल्कुल आप जो science हेवन चैनल है उसमें आइए, शाम को सात बजे आपकी क्लास होती है और पूरा ह्यूमन फिजियोलॉजी वगैरह सब कुछ मैं पढ़ा रही हूँ। अभी वहां पे डिजीज चैप्टर चल रहा है, कल आके देखो, कल आप शाम को सात बजे आकर के देखो, है ना। वहां पे कल मैं आपको जेनेटिक डिसऑर्डर और पढ़ाऊंगी, बहुत ही शानदार चैप्टर है, मजा आ जाएगा और बिल्कुल आपके एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन वहां का जरूर फंसता है। तो बेटा रिलेटिव ह्यूमिडिटी की अगर आप बात करते हैं तो ग्राम से इसको यहाँ पर नापा जाता है, ग्राम मीटर क्यूब, है ना, आप सभी को पता होगा। चलिए आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। When a running car stops suddenly the passenger tends to lean forward because, car चल रही है, मजे से जा रहे हो आप, है ना, और अगर आप वहां पर देखते हैं, अगर वो आप यहाँ पर देखते हैं तो जैसे ही कार रुकती है वैसे ही आप आगे की ओर झुक जाते हो, और ऐसा किस वजह से हो जाता है, ऐसा किस वजह से हो जाता है? चलिए चलिए आंसर करेंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा ट्वेल्थ का, सी आंसर, वेरी गुड। तो अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो इनर्शिया ऑफ द मोशन यानी कि गति की जड़ता, ठीक है, क्या हो जाएगा, गति की जड़ता। Okay very good, very good, बहुत बढ़िया, सी आंसर हो जाएगा। आगे हम यहाँ पर बात करते हैं, energy in the form of heat is wasted.
When a machine is operated, यहाँ पर यह पूछ रहा है कि जब कोई भी मशीन चल रही है, जब कोई भी मशीन संचालित हो रही है, तो उस टाइम पर जो एनर्जी होती है वो उसको आप देखोगे कि उष्मा के रूप में बहुत बर्बाद भी हो जाती है। और यहाँ पर देखेंगे कि this heat is generated due to, तो यह जो ताप यहाँ पर निकल करके आता है, जो उष्मा यहाँ पर निकल करके आती है, वह किसकी वजह से यहाँ पर आती है। चलिए ठीक है Dinopal, sorry that is my mistake. चलो आंसर हम यहाँ पर बात करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, बताइए फटाफट से, जल्दी से बताना है आप लोगों को कौन सा आंसर यहाँ पर थर्टीन का बिल्कुल सही होगा। वेरी गुड, आंसर जो होगा वह बी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो जो फ्रिक्शन लग रहा है मशीनों के कलपुर्जों में, उसके जो पार्ट्स जो होते हैं उनके बीच में अगर यहाँ पर आप फ्रिक्शनल फोर्स को देखते हो, उसी की वजह से ही उष्मा या ताप का संचार यहाँ पर होता है, उसी वजह से हीट यहाँ पर निकलना शुरू हो जाता है। तो इसीलिए जो आंसर हो, मैम क्या पूछ रहे हो बेटा, टीजीटी बायोलॉजी का एग्जाम है, अच्छा ठीक है रंजना, उसके लिए आप जो बेसिक science है वो आप यहाँ से कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको वहां पर जैसे अगर आप डिजीज होता है, है ना, डिजीज, न्यूट्रिशन और कैलोरीज, इनके ऊपर ज्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो उसके ऊपर आप लोग यहाँ पर ध्यान देंगे, ठीक है। हाँ दीनू आपने सही बताया बेटा। चलिए आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर हु डिस्कवर्ड टेलीविजन, टेलीविजन की खोज यहाँ पर किसने की थी? चलिए जल्दी से बता दीजिए यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा, बताइए फटाफट से। अगर हम यहाँ पर टेलीविजन के बारे में बात करते हैं, राहुल इस बारे में मुझे नहीं पता है, दूसरे जो सर और मैम है उनके टाइम टेबल के बारे में मुझे नहीं पता है बच्चा, सॉरी उसके लिए। चलिए चलिए तो बताएंगे यहाँ पर, बहुत सही आंसर है। आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करें तो डी आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। रंजना इसके लिए आप यहीं से पढ़ सकते हो, और अगर आप बेस्ट बुक देख रहे हैं तो कोई सी भी बुक से आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स कर सकते हो, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तो आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करें तो जॉन बेयर्ड यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद हम बात करेंगे हु इन्वेंटेड डायनामाइट। चलो जल्दी से आंसर करेंगे, ठीक है मोहित, बहुत बढ़िया, क्या बात है। चलो जल्दी से आंसर करो, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। तो डायनामाइट का जो आविष्कार है वह किसने यहाँ पर किया था, सबको पता होगा, सबको पता होगा। और फटाफट से यहाँ पर नोट कर लीजिए कि आंसर जो हो जाएगा वो क्या होगा, बी आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर अल्फ्रेड नोबेल के बारे में बात करते हैं तो इन्होंने डायनामाइट का यहाँ पर आविष्कार किया था। आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं, which of the following was invented by sir Humphry Davy. अगर हम यहाँ पर सर हेम्फ्री डेवी के बारे में बात करते हैं तो उन्होंने यहाँ पर किसका आविष्कार किया था, किसका? मैं बिल्कुल ठीक हूँ बेटा, थैंक यू गौरव।
चलो मैम आप काली कैसे हो गई हो? <laughs> हो गए हैं, अब क्या करें बताओ, ठीक हो जाएंगे थोड़े दिन बाद, है ना। मेहनत चल रही है ना, नींद की कमी होती है, मेहनत चल रही है, तो ऐसे ही हो जाता है, ये कोई बड़ी बात नहीं होती है गौरव। चलो चलिए से बताओ। और काला कलर तो अच्छा है, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर काले दिख रहे हैं तो it's okay, it's totally okay. चलिए चलिए आंसर करेंगे सिक्सटींथ का, कौन सा आंसर होगा? Very good, C answer, safety lamp, बहुत बढ़िया आंसर जो होगा वह सी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है आपका कि the value of the Bohr radius hydrogen atom is, hydrogen परमाणु जो कि आपके बोर्स ने बताया था, तो जो भी आपका यहाँ पर हाइड्रोजन एटम है उसका बोर रेडियस का मान कितना होता है। चलिए चलिए आंसर करेंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा बताओ फटाफट से, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा बताइए जल्दी से, बताइए फटाफट से कौन सा आंसर सेवनटीन्थ का सही होगा। बहुत बढ़िया, बी आंसर, ठीक है, बहुत अच्छा। तो अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो आंसर जो सेवनटीन का होगा वह बी आंसर हो जाएगा। तो फटाफट से यहाँ पे नोट कर लेंगे कि 0.529 into ten to the power minus eight centimetre, ये बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर है। एमटीएस की तैयारी के लिए भी आप मेरे साथ यहाँ पर बने रहिए, बिल्कुल शानदार तरीके से आप लोगों की तैयारी होगी, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट बढ़ते हैं। Ozone layer above the surface of earth provides a shield against, पृथ्वी की सतह के ऊपर ओजोन परत जो बनी हुई होती है वह किसके विरुद्ध एक कवच के रूप में कार्य करती है। चलिए चलिए बताइए यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं फटाफट से, ठीक है रीना कोई बात नहीं बेटा, जल्दी से बता दो, ठीक है ठीक है गौरव बच्चा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आपके मन में था आपने बोल दिया, it's okay, it's completely okay, कोई इससे फर्क नहीं पड़ता है, सिर्फ पढ़ाई पे आप लोग को ध्यान यहाँ पर देना है। कौन सा आंसर होगा? बहुत बढ़िया, बी आंसर है ना। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो जो भी हमारा सनलाइट है उसमें बहुत ज्यादा अल्ट्रावायलेट रेडिएशन ए बी सी बहुत अलग अलग तरह के रेडिएशंस आते हैं। जैसे ही यह हमारी बॉडी से टकराते हैं हमको कैंसर जैसा डिजीज भी यह यहाँ पर दे सकते हैं और म्यूटेशन भी यहाँ पर कर सकते हैं, राइट। तो इसीलिए <laughs> ठीक है, ठीक है आनंद। तो अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के रोकथाम के लिए, उसको रोकने के लिए एक कवच की तरह यहाँ पर कौन काम करता है? ओजोन यहाँ पर काम करता है। वेरी गुड। चलिए आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Which of the following is a water borne disease?
आज ही पढ़ाया है कहाँ पर, science हेवन चैनल पर। और जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर आए हैं एक बार इस क्लास को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और साथ में science हेवन चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए, ठीक है। और आज ही मैंने आपको ये पढ़ाया। धीर मेरे को नहीं पता बेटा, दूसरे टीचर्स का जो टाइम टेबल है उसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है, माफ कीजिएगा इस बारे में। और जल्दी से इसका आंसर कर दीजिए। आंसर जो होगा वो हो जाएगा टाइफाइड, ठीक है। तो जो टाइफाइड होता है वह एक तरह के बैक्टीरियल डिजीज होती है, बैक्टीरिया की वजह से होता है, है ना। और माइकोबैक्टीरियम टाइफी नाम की जो बैक्टीरिया होती है उसकी वजह से होता है, और दूषित पानी और दूषित भोजन खाना खाने से यह हो जाता है। तो इसीलिए आंसर की अगर आप बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। मैम मच्छर लगते हैं? हाँ बेटा बिल्कुल लगते हैं यहाँ पर। ओके, अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Which of the following instrument is used to measure the soil water tension? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और उपकरणों के ऊपर मैंने आप लोगों का यहीं पे आठ बजे क्लास चलाई थी और मैंने आप लोगों को यह भी यहाँ पर बताया था। हाँ बिल्कुल राहुल कर सकते हैं, थैंक यू पूजा। चलो चलिए बताएंगे गौतम कौन सा आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। बहुत बढ़िया, टेंसियोमीटर, ठीक है। क्या? टेंसियोमीटर। तो सॉइल वाटर टेंशन यानी कि मिट्टी में पानी का कितना पृष्ठीय तनाव दिखाई दे रहा है, इस बात को मापने के लिए हम किसका यूज करते हैं? टेंसियोमीटर का यूज यहाँ पर हम करते हैं, ठीक है। जिद्दी बिल्कुल करवा दूंगी। हाँ राहुल, आ, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि मैम प्लांट किंगडम और प्लांट्स के ऊपर भी क्वेश्चन करवा देना। इस वीक के बाद मैं टॉपिक वाइज क्वेश्चन आप लोगों के लिए तैयार कर रही हूँ। इस वीक के बाद टॉपिक वाइज क्वेश्चन जो आपके प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं उसको हम लेकर के चलेंगे, ठीक है। तो सारे सभी बच्चों को बिल्कुल जरूर आना है। रंजना आप कोई सी भी बुक यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं जो आपका प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स होते हैं, ठीक है। ओके रीना, जो क्लास है वह चलती है यहाँ पर आपके आठ बजे से नौ बजे तक, और science हेवन में मेरी क्लास सात से आठ और उसके बाद दस बजे से ग्यारह बजे तक चलती है। एप्लीकेशन में मेरी क्लास सुबह के दस बजे और दिन में बारह बजे मेरी क्लास फ्री लाइव सेशन चलती है, तो आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलो next question, which metal is responsible for itai itai disease? चलो जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा? ठीक है गोलू, थैंक यू। हाँ प्लांट टिश्यू के ऊपर भी करा दूंगी, परेशान मत हो जिद्दी, थ्योरी भी पढ़ा दूंगी और एमसीक्यूज भी करा दूंगी, इन्वेंशन और डिस्कवरी के ऊपर भी करा दीजिए, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। चलो चलिए आंसर करेंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर आप लोगों का यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा? वेरी गुड। आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर कि जो इताई इताई रोग है वो किसकी वजह से होता है? कैडमियम की वजह से होता है। आप में से काफी बच्चे आंसर कर रहे हैं मरकरी। बेटा क्यों कर रहे हो?
मरकरी जो होता है उससे मिनी माता डिजीज होती है, हमेशा याद रखो। और जो कैडमियम है, जब वो पानी में उसकी मात्रा बढ़ जाती है, भोज्य पदार्थों में उसकी मात्रा बढ़ जाती है, तो किस तरह का रोग होता है? इताई इताई नाम का रोग वहां पर होने लगता है। ठीक है, माँ बाप का लाडला, थैंक यू सो मच बच्चा। चलो तो अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि इताई इताई एक तरह का जापानीज वर्ड है, इसका मतलब क्या हो रहा है? दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है। तो इस तरह की डिजीज की अगर आप बात करते हो तो आपकी बॉडी में बहुत ज्यादा मस्कुलर पेन होता है, आपकी मांसपेशियों में बहुत ज्यादा यहाँ पर पेन होता है, राइट। और ये किसकी वजह से हो रहा है? कैडमियम की वजह से हो रहा है। चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं। डेंगू इज स्प्रेड बाय, जल्दी से आंसर करेंगे, जल्दी से आंसर करेंगे। और ये भी मैंने परसों की क्लास में पढ़ाया है। और क्या किसकी वजह से होता है? मॉस्किटो की वजह से फैलता है। पर होता किसकी वजह से है बेटा? वायरस की वजह से। डेंगू वायरस की वजह से होता है, पर फैलता किसकी वजह से है? तब आपको आंसर करना है मॉस्किटो की वजह से। और कौन सा मॉस्किटो होता है कमेंट बॉक्स में लिख करके यहाँ पर बताइए फटाफट से। हाँ रोहित, अब नहीं करते हैं, बताइए जल्दी से बताना है। वेरी गुड जिद्दी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत सही आंसर है एडीज मॉस्किटो, बहुत बढ़िया। तो अगर हम एडीज मॉस्किटो के बारे में बात करते हैं तो मेल और फीमेल क्या होगा? फीमेल। हमेशा जो फीमेल होती है वह खून चूसती है, चाहे वो एनाफिलीज हो, चाहे वो एडीज हो, चाहे वो क्यूलेक्स हो, राइट। और जो फीमेल मॉस्किटो होती है, अब देखो यहाँ पे जो बॉयज है कितने खुश हो जाते हैं कि अरे वाह, लड़कियां तो वैसे भी खून चूसती हैं। तो बेटा वो क्यों ऐसा कर रही हैं? क्योंकि उनको रिप्रोडक्शन करना है, अपनी बॉडी को न्यूट्रिटेड करना है। और जो भी मच्छर होते हैं वो सबका खून नहीं चूसते, वो सिर्फ मैमल्स जो स्तनधारी होते हैं उनके ऊपर ही ध्यान देते हैं। तो जिस तरीके से हमें यहाँ पर मच्छर काट रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही घोड़े को काट सकते हैं, गाय को काट सकते हैं। आपने अगर कोई पेट, कोई बिल्ली या कुत्ता पाला है तो उसको भी काट सकते हैं, ठीक है, क्योंकि न्यूट्रिशनल जो वैल्यू होती है वो बहुत ही ज्यादा यहाँ पर होती है। इस चीज को आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है, ठीक है। और ये जो मच्छर होता है ना, एडिस मच्छर, ये इतना खतरनाक होता है कि यह दिन के टाइम उड़ता है और दिन के टाइम काटता है या काटती है, ठीक है। इस चीज को ध्यान में रखना कि डे टाइम यह आपके यहाँ पे क्या कर रही है, आप बताओगे कि बाइट यहाँ पर कर रही है, ठीक है, क्लियर है, ओके <laughs> ठीक है, ठीक है। और देखो कितने खुश हो रहे हैं सभी, ओके। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर पुष्पेंद्र, बहुत ही शानदार लेवल है ये बेटा। यहाँ पे जो भी मैं आपको एक्सप्लेन करके बनाती हूँ वही क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं, है ना, तो एकदम शानदार लेवल है, परेशान मत हो आप। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका which bacterial strain developed from natural isolates by genetically manipulations can be used for the treating oil spills.
अब क्या होता है यहाँ पर कि अगर हम समुद्रों के बारे में बात करते हैं, सी रीजन के बारे में, तो वहां पर बहुत ही ज्यादा ऑयल स्पिल्स यानी कि तेलों का रिसाव हो जाता है। और जब तेलों का रिसाव हो जाता है तो वहां का जो इकोसिस्टम होता है, वहां का जो पर्यावरण होता है, वो पूरी तरीके से खराब हो जाता है। और जो एक्वेटिक एनिमल्स और प्लांट्स हैं, यानी कि जो कुछ भी आपके जलीय पशु हैं, जलीय पौधे हैं, उनकी मृत्यु हो जाती है और जो पूरा का पूरा इकोसिस्टम होता है वो बर्बाद हो जाता है। तो इसके लिए जो साइंटिस्ट हैं वो क्या काम कर रहे हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड एक बैक्टीरिया बनाने का काम कर रहे हैं, ताकि जो वो बैक्टीरिया है उसको वहां पर छोड़ दिया जाए और वह बैक्टीरिया क्या काम करे, जो भी ऑयल स्पिल्स है यानी कि जो भी तेल का रिसाव है उसको खा करके खत्म कर दे और इस तरह की कंडीशन ना आने दे कि वहां का जो इकोसिस्टम है, है ना, वो खराब हो जाएगा। चलिए जल्दी से बताइए यहाँ पर, ठीक है Navneet, thank you so much. चलो जल्दी से बता दो यहाँ पर कौन सा आंसर ट्वेंटी थर्ड का बिल्कुल सही होगा, डी ऑप्शन, बहुत बढ़िया। तो आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो स्यूडोमोनास नाम की जो बैक्टीरिया है उसके अंदर बहुत ही ज्यादा जेनेटिकली मॉडिफिकेशन किया जा रहा है, अनुवांशिकी तरीके से उसको तैयार किया जा रहा है ताकि जो कुछ भी तेल का रिसाव हो रहा है उसको वह यहाँ पर खत्म कर सके। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है राजेश नमस्ते। हाँ जी Rahul, but that is associated by with Unacademy. आगे हम यहाँ पर बात करेंगे how many parts in the human brain divided. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, चलिए जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर, क्या आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा बताइए राहुल गुप्ता जी, बताइए फटाफट से कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर देते हैं। वेरी गुड। आंसर की अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो तीन आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। तो जो ब्रेन होता है उसके कितने पार्ट होते हैं बेटा, तीन पार्ट होते हैं। कौन कौन से होते हैं? सबसे पहले आपका होता है फोर ब्रेन, जिसको क्या कहा जाता है, अग्र मस्तिष्क कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद हम यहाँ पर बात करते हैं किसके बारे में, मिड ब्रेन के बारे में बात करते हैं, जिसको यहाँ पर मध्य मस्तिष्क कहा जाता है। और सबसे लास्ट में आपका क्या आ जाता है यहाँ पर, हिंड ब्रेन आ जाता है, जिसको आप यहाँ पर क्या कहते हो, पश्चिम मस्तिष्क आप यहाँ पर कहते हो। अगर आप यहाँ पर तीनों के बारे में बात करते हैं तो तीनों में जो सबसे बड़ा ब्रेन होता है वह कौन सा होता है यहाँ पर, तो आपको आंसर करना है कि वह फोर ब्रेन होता है। और फोर ब्रेन भी कितने भागों में बटा होता है, तीन भागों में बटा हुआ होता है। सबसे पहले क्या होता है यहाँ पे, सेरेब्रल, ठीक है, इसके बाद आपका यहाँ पर क्या आ जाता है, थैलेमस, और फिर आपका हाइपोथैलेमस। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं कि हिंड ब्रेन किसी भी भाग में नहीं बटा होता, सिंपली यहाँ पर फॉर्म वह होता है। और अगर हम यहाँ पर हिंड ब्रेन के बारे में बात करते हैं तो यह भी तीन भागों में बटा हुआ होता है। सबसे पहले पोन्स, दूसरे नंबर पे सेरेबेलम और तीसरे नंबर पर मेड्यूला ओब्लोंगेटा, है ना। और यहाँ पर एक चीज आपसे और क्वेश्चन पूछा जा रहा है, वह क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अगर आप मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन को मिला दे तो इन दोनों ब्रेन को मिला करके क्या बनता है यहाँ पर, स्टेम, ब्रेन स्टेम यहाँ पर बनता है, है ना। और इसके ऊपर भी आजकल बहुत क्वेश्चन आ रहा है कि ब्रेन स्टेम किसको किसको मिला करके पूछा जा रहा है। बहुत ही सरल क्वेश्चन करा रही हो बेटा, सरल क्वेश्चन है, लेकिन सरल क्वेश्चन में भी जो मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस तरह के क्वेश्चन जब आते हैं तो आप लोग क्या करते हो, गलत लगा के आ जाते हो। इसलिए जरूरी है कि सब तरह के क्वेश्चंस आप लोग यहाँ पर करिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए सरल क्वेश्चन पढ़ा रहे हैं, जो बच्चे बोल रहे हैं ऐसा, इसका आंसर करेंगे जल्दी से। बेटा देखो सब कुछ करना चाहिए लेकिन ऐसे नहीं बोलना चाहिए। लेवल क्या होता है लेवल, आप एक बात बताओ, आपको जो आता है वो आपको सरल लगता है, जो आपको नहीं आता है वो आपको कठिन लगता है। अब अगर इस तरह के क्वेश्चन में कराऊंगी केपी पाल तो आप क्या कहेंगे कि मैम बहुत हार्ड करवा रहे हो, है ना। तो सब तरह के क्वेश्चंस का कंबाइन एक पैटर्न होता है, ऐसा नहीं होता है कि हमेशा आपसे पीएचडी लेवल का क्वेश्चन पूछा जा रहा है, नहीं बच्चा बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। चले जल्दी से, एस के कॉमेडी कह रहे हैं इंक्रीज लेवल, बेटा चलो चलो आंसर बताओ यहाँ पे क्या आंसर होगा, ठीक है। सोनू बताइए फटाफट से कौन सा आंसर सही होगा, ठीक है। सोनू कुमार, साक्षी बिल्कुल सही आंसर आ रहा है, काफी बच्चे, प्रिया वेरी गुड। और आंसर की अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हैं तो आंसर क्या होगा, सी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। कर दिया गलत, कर दिया ना गलत सभी बच्चों ने जो कहते हैं इंक्रीज योर लेवल मैम, हो गया गलत कर दिया, आत्मा को शांति मिली, तुम्हारे नहीं लेकिन मेरे बहुत मिली। अब फटाफट से यहाँ पे इसका आंसर देखो, आंसर जो होगा वह क्या होगा, सी आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो फटाफट से नोट कर लीजिए क्या आंसर हो जाएगा, सी आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, हिट्रोसीर, ठीक है। चलो हाँ बिल्कुल, अगर आप आईएएस बनना चाहते हैं आप बिल्कुल आईएएस बन सकते हैं बच्चा, बिल्कुल आईएएस आप बन सकते हैं। कोई भी एग्जाम ऐसा नहीं है कि जो निकाला नहीं जा सकता, पर इसके लिए आपको बहुत ही हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क दोनों साथ में करना पड़ेगा। कई लोग सोचते हैं कि शॉर्ट ट्रिक से हम कर लेंगे, नहीं, शॉर्ट ट्रिक जिंदगी में नहीं चलता, ये बोलने वाली बात है। स्मार्ट वर्क से काम चल जाएगा, नहीं, हार्ड वर्क के साथ स्मार्ट वर्क होना जरूरी है, है ना। तो डेफिनेटली आप लोग ये सारा का सारा काम यहाँ पर कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। लिखा हुआ है कि bone ossification test is conducted by a certain human. अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर एक टेस्ट के बारे में बात हो रहा है जिसको बोन ओसिफिकेशन कहते हैं, और यह टेस्ट क्यों किया जाता है किसी भी ह्यूमन के अंदर। चलो जल्दी से बता दो यहाँ पर। हाँ बिल्कुल बेटा नवनीत, यहाँ पे सभी बच्चों को साथ में लेकर के चलना पड़ता है, है ना। ठीक है, ठीक है प्रिया, ठीक है राहुल, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई भी कुछ भी कुछ भी कम या ज्यादा नहीं होता बच्चा। देखो सच बताऊं ना, जब मैंने नया नया science लिया मुझे लगता था अरे आर्ट में क्या है, यही तो पढ़ते होंगे हिस्ट्री पॉलिटी। जब यूपीएससी की तैयारी की ना तो दिमाग की दही हो गई थी पूरी तरीके से। आर्टिकल्स होते हैं इतने सारे, ठीक है, फिर संशोधन हो रहा है इतना सारा, फिर करंट अफेयर पढ़ना है, फिर लगता था कि कहाँ फंस गए हैं, है ना। तो दूसरों की चीजें ना हमें बहुत सरल लगती है बच्चा, है ना, लेकिन सरल कठिन कुछ नहीं है, बात सिर्फ समझने की है और हार्ड वर्क की है, फिर सब कुछ हो जाता है, परेशान मत होइए। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे 26 का। कौन सा आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा? वेरी गुड, आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, टेंटेटिव एज। क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पर? टेंटेटिव एज। तो फटाफट से आप यहाँ पर नोट कर लीजिए। ड्रग एडिक्शन नहीं होगा बेटा, ड्रग एडिक्शन नहीं होगा। चलो जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर टेंटेटिव एज, ठीक है। चलो अच्छा, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि टेंटेटिव एज मतलब क्या होता है? टेंटेटिव एज मतलब होता है कि आपकी जो युवावस्था आ रही है जिसमें आप रिप्रोडक्शन कर सकते हैं या फिर आप मैरिज के लिए एक सक्सेसफुल मैरिज के लिए आप यहाँ पर तैयार हो सकते हैं, उसी को यहाँ पर यह कहा जाता है, ठीक है। नहीं नहीं, हाइट नहीं होता, एक एज होता है, एक एज होता है। चलिए आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा मैम हम खाना भी खा रहे हैं, बहुत बढ़िया केपी पाल, बहुत बढ़िया। चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। Water flow of the wings of the birds and insects due to the presence of, निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण पक्षियों और कीटों के पानी जो पंख होते हैं उनमें पानी बह जाता है। तो अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हो किसी एक किसके बारे में, एक मान लो कि आप एक तितली के बारे में आप यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है, और ये जो तितली है इसके ऊपर पानी गिरा और पानी बिल्कुल वहां से बह करके निकल जाता है। इनके जो विंग्स होते हैं, इनके जो पंख होते हैं, यह बिल्कुल भी यह बिल्कुल भी आप देखेंगे कि गीले नहीं होते हैं। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? चलो चलिए आंसर करेंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा? तो प्यारे बच्चों आंसर की अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हैं तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ए आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि इसके ऊपर कैरोटीन की प्रोटीन की एक वो मतलब परत तो होती है, पर उससे भी ज्यादा ऊपर आप देखेंगे एक वैक्सिक वैक्स लगा हुआ होता है, ठीक है। ठीक है डॉली, आज लेट हो गए हो आप, और इसीलिए जो आंसर यहाँ पर होगा वह वैक्स यहाँ पर सही आंसर होगा। काफी बच्चे प्रोटीन यहाँ पर आंसर कर रहे हैं, प्रोटीन भी सही आंसर है, केरोटिन प्रोटीन की अगर आप बात करते हो, ठीक है। लेकिन जब प्रोटीन और वैक्सेस दोनों लिखा हुआ हो तो हम किसके पास जाएंगे, वैक्स के पास जाएंगे, ठीक है। चलो बहुत अच्छा, ठीक है बेग बिहारी, ठीक है baby, thank you so much. आगे देखते हैं, नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं कि which one of the following chemicals is associated with the muscles fatigue. आपके मांसपेशियों में बहुत थकान हो रहा है, आपके मांसपेशियों में बहुत ज्यादा यहाँ पर दर्द महसूस हो रहा है, वह किस एसिड की वजह से होता है, वह किस केमिकल की वजह से होता है। दिनेश, science सेवन में क्लास होती है बेटा, इस टाइम नहीं होगी ना, मतलब मैं यहाँ पर हूँ तो वहां पे नहीं पढ़ा सकती हूँ, मैं दस बजे मिलूंगी, है ना। चलो हाँ बिल्कुल अमन, लाइव क्लास चल रही है आपकी। चलिए जल्दी से बता दीजिए ट्वेंटी एट का, वेरी गुड, डी ऑप्शन, बहुत बढ़िया। तो अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो आंसर क्या हो जाएगा, लैक्टिक एसिड यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। तो जो लैक्टिक एसिड होता है वह कब होता है, जब इन एरोबिक कंडीशन होती है, यानी कि अवायवीय श्वसन हो रहा होता है और उस टाइम पर ऑक्सीजन सफिशिएंट नहीं है, और ठीक है सरोज, और उस टाइम पर आप देखेंगे कि जो हमारी मांसपेशियां हैं उसमें लैक्टिक एसिड बनना शुरू हो जाता है, जो हमें यहाँ पर बहुत ज्यादा थकान देने का काम यहाँ पर करता है। लेकिन अगर लैक्टिक एसिड नहीं दिया हुआ होता तो आप यहाँ पर यूरिक एसिड को तब लगाते, लेकिन यूरिक एसिड तब होगा जब आपके ब्लड में यूरिया बढ़ जाता है, है ना। तो इसीलिए जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी आंसर ही आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। In the remote control of television electromagnetic waves used are. जब हम यहाँ पर बात करते हैं कि जो जो भी हमारा टेलीविजन होता है, जो हम रिमोट का हम यूज करते हैं चैनल चेंज करने के लिए, है ना, तो वो जो रिमोट कंट्रोल है उसमें किस विद्युत चुंबकीय तरंग का उपयोग यहाँ पर किया जाता है। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर, कहाँ से लाइव है मैम? मैं इस टाइम पे दिल्ली से लाइव हूँ, है ना। चलो जल्दी से बता दो यहाँ पर कौन सा आंसर आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, जल्दी से बताना है फटाफट से, फटाफट से। हाँ, because of the shortage of the oxygen, बहुत बढ़िया। चलिए अब जल्दी से बता देंगे यहाँ पर, जल्दी से बता दीजिए यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन्थ का डी ऑप्शन होगा, बहुत अच्छा। तो आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करें तो इंफ्रारेड रेडिएशन का, इंफ्रारेड जो रेडिएशंस होते हैं, जो वेव्स होते हैं, उनका यहाँ पर यूज किया जाता है। आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है which of the following is the strongest acid. इनमें से कौन सा यहाँ पर स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड है, यहाँ पर कौन सा एक स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड है। चलो चलिए आंसर करेंगे कौन सा आंसर सही होगा, और आंसर आपका क्या हो जाएगा बेटा यहाँ पर, ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। अच्छा, एक दो बच्चे हैं वो बार बार यहाँ पर पूछ रहे हैं कि मैम ये वाला जो क्वेश्चन है यह फिर से बता दीजिए, ठीक है। देखो बच्चा, यहाँ पे सिंपल सी बात चल रही है, मसल्स फैटिक मतलब मांसपेशियों में तनाव हो जाना और दर्द महसूस होना। ये कब हो जाता है आप बताएंगे कि जब हमारी बॉडी में सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं पहुंचता और उस टाइम पर एनएरोबिक कंडीशन में रिस्पायरेशन होने लगता है, यानी कि ऑक्सीजन नहीं है उस टाइम पे श्वसन यहाँ पर हो रहा है, तो उस टाइम पे आप देखोगे कि लैक्टिक एसिड हमारे सेल्स में बनना शुरू होता है, क्योंकि कंप्लीट दहन नहीं होता ग्लूकोज का, कंप्लीट कंबशन नहीं होता ग्लूकोज का, तो ग्लूकोज पहले पायरुविक एसिड और देन उसके बाद लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, और जो लैक्टिक एसिड होता है वह आपकी मांसपेशियों में दर्द यहाँ पर महसूस करता है, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आप सभी को मेरी क्लास यहाँ पर अच्छी लगी है तो इस क्लास को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, और साथ में science हेवन चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें, जहां पर मेरी क्लास आज रात को 10 बजे फिर से होगी। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much, take care, bye bye.